हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का बजरंग इस्टेडी के यूटूब चैनल में और जैसे कि आप सभी को पता है यह चैनल है इसे संबंदत प्रित्यों की परिक्षाओं तथा सेमिस्टर परिक्षाओं की तयारी है तो मैंने आपको से पहले काफी सारी लेक्षेर अपने इस यूटूब चैनल पर बना दिये हैं आपको जादा इस्टेडी करनी है तो चैनल की प्लेलेस्ट में चले आईए और कम्पीटर और आई ट्रेड एलेक्टिशियन की ट्रेट थेओरी की बढ़ाई एदि आप इच्छों हैं तो कर सकते हैं आज जो चैप्टर पढ़ा रह हम ज्यादा देर न करते हुए चलते हैं कुशन की और चलिए हम ज्यादा देर न करते हुए हम चलते हैं प्रतम कुशन की और और पहला प्रस्ण है आपकी स्क्रीन पर यह कि सुपर इनेमल तारो को सुपर इनेमल तारो का गेज किसके द्वारा मापा जाता है जिसके द्वा क्या होगा आप वसे अर्फारध बी i activates क्या होगा तार गेश इसको हम ऐस डवजी S W G के नाम से भी जानते है S W G अर्थात standard wire gauge इससे क्या करते हैं, हम तारों का ब्यास मापते हैं अगला प्रस्न दिखते हैं, अगला प्रस्न क्या है अगला प्रस्न है, चित्र में दिखाया गया बिद्धूत कारियों में उपयोग उपयोगी OJAR क्या है और मिल आजार है सुप्सर्म करतक है करतक पलायर है निपर है इन direction इस नुम्र और इस इस मेंसे कौन सा अंशर प्रिश्ण का आंशर होगा निकलब नमड एक दो तीन चार में से बताइएगा इस प्रिश्ण का जो अंशर है बै रब करतक है इसकूरू ट्राइवर अर्थात पेचकस पेचकस का बिलेड यदि यह पेचकस की आकरती है कुछ इस परकार से इस परकार से पेचकस बना हुआ है तो इसका जो बिलेड होता है यह यहां से यहां तक जो बिलेड होता है यह बिलेड किसका बना होता है यह पूछा गया है आप कथोःब साफट सटील घाटोटोड चाल या कथोर एनटी कारवन इस टील का तो यह बना होता है कट्फोःरिय मैं टेप सही अंसर होगा अगला प्रसून देखते हैं अगला प्रसुन गया है अगला प्रेस्ट का पीच है लकड harmony के इस क्रूब अरथा प्रेज का जो होता है क्रोंफ पूजीशन के अंति तक दूरी व Chr Mur zwischenफ अंति तक आप चेट की नाम जानते आप वर्संति नहीं प्रकां लिए क्छहनी का प्रियोब करते हैं उसका चितरी यहां पर आपको दिखाया गया है जिस छेनी का परियोग आप करते हैं उस चेनी का चित्र आपको यहाँ पर प्रदर्शिद भी किया गया है तो इन मैं से आंसर कौन सा सही होगा यह बताईगा गोल चेनी डायमंड चेनी फ्लेट चेनी या कैप चेनी तो यह कीवेज काटने के लिए हम जिस छेनी का प्रियोग करते हैं बेच छेनी होती है कैप छेनी कौन सी छेनी कैप छेनी option नमबर d इस प्रशन का सही answer होगा अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन है हतोडे का size किसके अनुसार मापा जाता है अगला प्रसान देखते हैं waterproof के अंदर की चुड़ी काटने के लिए किश ऑजार का प्रीयोंक के अदर की काटने के लिए हम कि- deja OFजार ट्यूब निक होजार ट्यूब करत तक पाइप करत द्यूब करतागत पायप के अंदर की जह चैसे बहा हम काटते हैं किस से टैप से या डाई से तो पाइप के अंदर की चूड़ियां हम काटते हैं डाई से अगला प्रसंद देखते हैं अगला प्रसंद क्या है insulated combination plier के लिए साबधानी रखेंगे कि उसे हतोड़े के रूप में प्रयोग नहीं करें उचे स्थान से नहीं फेंके समय समय पर तेल लगाए उप्रोक्त सभी insulated plier को हम कभी भी हतोड़े के रूप में प्रयोग नहीं करना चाहिए उप्रोक्त सभी उप्रोक्त सभी इस प्रयोग में लेते समय क्या साब्धानी वरतनी चाहिए धाई सो बोल्ट से अधिक रेंज पर काम में नहीं लेंगे इंसुलेशन चेक करेंगे चेक करते समय धातू की किलिप पर उंगली रखेंगे वह अर्थ के संपर्क बराएंगे और डी अप्सन है उप्रोक्त सभी इस प्रिशन का जो आंसर है बहे होगा प्रोक्त सभी कॉंचा अंसर सजी होगा उप्रोक्त सभी इसमें सजी होगा अगला प्रसन देखते हैं अगला प्रसन है सावलेट की लंबाई ना पी जाती है एक से दूसरे सिरे की दूरी की दूरी 10 पिंहोल के केंद्रों की बीची दूरी का की आधार पर हैंडल अ के का का ऑन्सर ओप्षिटा नम्पर दौनकों के भीचुंदी चलिए मैं इसका एंट्रीमिटर को ही हम भैक से ब्लीट की लंबाई बताएंगे ठीक है अगला प्रस्ण देखते हैं अगला प्रस्ण क्या है बर्साथ के दिनों में और जारों को जंग से बचाने के लिए क्या करना चाहिए उन्हें कपड़े में लेपेट कर रखना चाहिए उन पर एनेमल प एक साफ करकर रखना चाहिए बरस से साफ करकर रखना चाहिए तेल लगा कर रखना चाहिए निर्मान में परियुक्त अधाताथ हाडवाजी स्टील yeah जताक नमबtaćी मिल रहे हैं अगला में थोज अर्था ठील बनी होती है अगला प्रस्थ potrze एक पिस्ट का परियोग हम तब करते हैं जब केविल छोड़ा जाए बूस अंपरकर अलिक्टोड से जोड़ा जाए एकल इंसुलेटेड हो और दोहरी इंसुलेटेड हो तो इस प्रस्वार प्लक का अदीगाएर गयाप मापनेके लिए हम किसका प्रियोग करते हैं तो इसके लिए हम फिलर गेज का प्रियोग करते हैं किसका प्रियोग करते हैं फिलर गेज का प्रियोग करते हैं अप्सन नमबर ए इस प्रिशन का सही अंसर होगा फाइल की लंबाई कहां से कहां तक ना पी जाती है तो ये पॉइंट से हिल के बीच ना पी जाती है कहां से ना पी जाती है पॉइंट से हिल के बीच तक फाइल की लंबाई को हम मापते है देख लेजी पॉइंट से और हिल देखिए यह जो अगला पॉइंट होता है इसको हम बोलते हैं पॉइंट और यह यहां तक की दूरी इसको मापते हैं तो फाइल की जो लंबाई अर्था इसकी रिती की जो लंबाई मापी जाती है वो यहां से और यहां तक मापी जाती है यहां से यहां से और यहां तक मापी जाती है यहां से हां इस हिस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् बने रही है चैनल के साथ तब तक के लिए धन्वाज जैहिंद जैवारत